बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A day in my life में आपको सबको वेलकम करते हैं और दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़मान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। और आज मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या पकाऊं, तो मैं मुझे याद आया कि चलो कढ़ी बना लेते हैं। तो बस मैं कढ़ी की तैयारी कर रही थी और यहाँ मैं बेसन को भून रही थी। मैं बेसन को भून के बनाती हूँ कढ़ी और ये बहुत मज़े की कढ़ी बनती है। अगर आपको रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपके साथ शेयर करूँगी रेसिपी। और मेरे हाथ की कढ़ी जो है वो मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस यहाँ पे बेसन जो है ना भुन रहा था और समझ में तो आता ही नहीं है रोज़ाना कि क्या pakayen, गर्मी भी इतनी ज़्यादा है। तो बस ये जो है ना रोज़ का एक बड़ा मसला है। तो आज कढ़ी जो है ना वो बन रही थी बग़ैर कड़ी पत्ते के, इसलिए कि सुबह से मैं कोशिश कर रही थी कड़ी पत्ता मुझे मिल जाए, लेकिन कड़ी पत्ता जो है ना वो मुझे नहीं मिल रहा था। इसलिए मैं बार बार सोच भी रही थी कढ़ी बनाऊँ या ना बनाऊँ। तो आज मैंने कढ़ी जो है वो कड़ी पत्ते के बग़ैर ही बनाई है। तो बहरहाल अच्छी बन गई और बहुत मज़े की बनी। तो कोई भी कड़ी पत्ते वाला सब्ज़ी वाला जो है ना वो आज मुझे नहीं नज़र आया। तो अब मैं यहाँ पे जो है ना बेसन को भून रही थी और बेसन जो है भूनने से ना एक अच्छी सी खुशबू सी आ जाती है और जो जो कढ़ी जो है ना ये जल्दी पक भी जाती है। तो इसलिए मैं कच्चे बेसन से कढ़ी नहीं बनाती हूँ, तो इसी तरीके से मैं कढ़ी बनाती हूँ। तो बस कढ़ी जो है वो चढ़ने के लिए तैयार थी और बड़ा आसान हो जाता है और बड़ी खुशी होती है कि जब हमें पता चल जाए ना कि भाई आज हमें आ, समझ में आ गया, चलो भाई ये बना लेते हैं। तो पहले मैं चिकन कढ़ाई सोच रही थी, फिर मैंने कहा नहीं यार चिकन कढ़ाई जो है ना नहीं बना सकते, गर्मी बहुत ज़्यादा है, चिकन वगैरह खाने का दिल भी नहीं चाह रहा है। तो बस यहाँ पे मैंने प्याज ऐड कर दी है और प्याज ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़े से मसाले वगैरह ऐड कर दूँगी। कलौंजी है और साबित लाल मिर्चें देखें ऐड कर दी हैं, मेथी दाना, हरी मिर्चें और थोड़ा सा लहसुन। मैं इसमें लहसुन अदरक नहीं डालती, सिर्फ लहसुन जो है वो क्रश करके वो डाल देती हूँ। तो बस ये सब ऐड करेंगे, थोड़े से स्पाइसेस, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, ये सब ऐड करके। और दही के साथ बेसन को मैंने जो है वो ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया है पानी डाल के। और बस हमारी कढ़ी जो है वो फटाफट से बन जाएगी, थोड़ी देर पकेगी और फिर कढ़ी रेडी हो जाएगी। आज जो है ना बहुत बिज़ी डे है, इसलिए कि आज मंडे था तो बिज़ी डे बहुत ज़्यादा था। तो बस ये सब तैयारियों में मैं लगी हुई थी खाना बनाने की। और रोटी हमारे यहाँ जो है ना कुछ को चावल से, यानी मेरी बेटी जो है ना वो रोटी से बिल्कुल कढ़ी नहीं खाती और मुझे कढ़ी जो है ना वो चावल के साथ अच्छी नहीं लगती, ज़्यादा शौक़ से नहीं खाती मैं, अगर बनी हुई हो तो फिर खा भी लेती हूँ, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन मुझे ज़्यादा जो है ना वो रोटी ही अच्छी लगती है। तो बस फिर मैंने कहा चलो थोड़ी सी रोटी बना लूँगी मैं अपने लिए। और चावल जो है इत्तेफाक से फ्रिज में रखे हुए थे एक दिन पहले के, तो फिर मैंने कहा चलो वही गर्म करके उसको मैं दे दूँगी तो वो उससे खा लेगी। तो आप लोग भी मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसे आपको चावल अच्छे लगते हैं कढ़ी के साथ या नहीं अच्छे लगते हैं। और तंदूर की रोटी के साथ कढ़ी बहुत मज़े की लगती है और मैंने बहुत खाई है तंदूर की रोटी के साथ कढ़ी। तो आप भी मुझे बताइएगा और इसको ट्राई भी कीजिएगा अगर आपने कभी तंदूर की रोटी से नहीं खाई है। तो बस यहाँ पे देखें बेसन और दही का मिक्सचर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हम पकने के लिए रख देंगे।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। और मेरी फैमिली जो है ना, अब अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी थोड़ी सी बढ़ती जा रही है, लेकिन थोड़ी स्लो है, लेकिन कोई बात नहीं। जब इंसान मेहनत करता है तो फिर उसको सिला भी मिलता है। तो न्यू सब्सक्राइबर आए हैं मेरे चैनल पे, उनको मैं जो है welcome भी करती हूँ और उनका बहुत शुक्रिया भी अदा करती हूँ। और आपको कोई रेसिपी चाहिए है या आपको कोई भी टिप्स वगैरह चाहिए हो, आप मुझसे ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा और अपने बारे में भी बताएँ कि आप लोगों को किस तरह का खाना पसंद है। तो बस यहाँ पे मैं बेसन जो है ना वो भी घोल रही थी और मुझे बेसन जो है ना वो ये विस्क के साथ मिक्स करने में बहुत ईजी लगता है। बहुत आसान सा रहता है और इतनी जल्दी से मिक्स भी हो जाता है। और बेसन जो है छान लो ना अगर तो छानने से जो है बेसन ज़रूर छानना चाहिए। मेरी अम्मी हमेशा कहती थी बेसन जो है वो छान के यूज़ करें तो उससे इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी सी आ जाती है। और मैं विस्क के साथ ही हमेशा जो है ना बेसन को मिक्स करती हूँ। तो बेसन मैंने यहाँ पे कर लिया था। बेटी मेरी पकौड़ियाँ बिल्कुल नहीं खाती कढ़ी में, लेकिन मैं खाती हूँ तो बस थोड़ा सा ही मैंने बेसन लिया था यहाँ पे। तो बस ये बेसन मैं करके ना मिक्स उसको थोड़ी देर के लिए रख दूँगी। इसमें मैंने थोड़ा सा सोडा ऐड कर दिया था। कढ़ी में यहाँ बॉयल आ चुका है, मैं इसको कवर करके और रख दूँगी ताकि ये पकती रहे। तो तकरीबन आधा पौना घंटा जो है पक रही, पक जाएगी। और बस देखें, कढ़ी हमारी जो है ना मुसलसल पक रही है, लेकिन blunder हो गया कि मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा डाल दिया था तो इसलिए मैंने इसको तेज़ आंच पे रख दिया है। और अब मैं यहाँ पे जो अपनी पकौड़ियाँ हैं ना, इनको फ्राई करूँगी और फ्राई करके पकौड़ियाँ जो है वो फ़ौरन कढ़ी में डाल दूँगी थोड़ी देर के लिए और चूल्हे को बंद कर दूँगी। तो बस यहाँ देखें ये मैं जो है ना पकौड़ियाँ डालने लगी हूँ यहाँ पे कढ़ी में। और हमें जो है ना अम्मी का वक्त याद आ जाता है, जब हमारी अम्मी पकौड़ियाँ जो है फ्राई कर रही होती थी ना कढ़ी के लिए तो हम सब जो है ना आसपास आके खड़े हो जाते थे और बोलते थे, एक हमें भी दीजिएगा, थोड़ी सी हमें भी दे दे, थोड़ी सी। तो अम्मी हमेशा जो है ना वो ज़्यादा बेसन करती थी रेडी, ताकि सबने जो है ना अभी आके खाना शुरू करना है। तो बस वो दिन तो वापस नहीं आ सकते, लेकिन यादें जो है ना बहुत अच्छी अच्छी सी हम लोग के साथ हैं और माँ बाप एक बहुत बड़ी नेमत है, कोई एक भी चला जाए तो बस सब कुछ खाली सा हो जाता है। बहरहाल अब यहाँ पे देखें पकौड़ियाँ भी अच्छे से कलर की आ गई और मैं कढ़ी के लिए पकौड़ियाँ ना थोड़े से डार्क कलर की फ्राई करती हूँ, थोड़ा सा कलर जो है ना नॉर्मल पकौड़ियों से डार्क कर लेती हूँ। तो बस ये फ्राई हो गई थी, कढ़ी का जो एक्स्ट्रा पानी था ना वो भी हमारा ड्राई हो चुका था और कढ़ी थोड़ी सी पतली ही होनी चाहिए ताकि हमें इसको रखना भी होता है तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना हो जाए। और ये मैंने देखिए इसमें ऐड कर दिए। और आगे आज मैं आपके साथ अपना जो है ना hand care जो है वो शेयर करने वाली हूँ, जो कि मैं हफ़्ते में एक या दो बार ज़रूर करती हूँ और मुझे उससे बहुत फ़ायदा होता है। चेंज कर करके करती रहती हूँ, लेकिन आजकल जो मैं कर रही हूँ ना न्यू, तो वो मैं आपको साथ शेयर करूँगी। और ये देखें हमारी मज़ेदार सी कढ़ी जो है ना वो रेडी हो चुकी है। अब हम खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद आपसे मिलते हैं। और खाना लगाने से पहले मैंने एक मास्क जो है वो रेडी करके फ्रिज में रख दिया था, तो वो मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ।
देखिए यहाँ पे चुकंदर के दो क्यूब्स लिए मैंने चुकंदर को का रस निकाल के ना जूस और उसके क्यूब्स बना लेती हूँ मैं। तो वो क्यूब्स रखे हुए होते हैं, उससे बहुत आसानी हो जाती है। तो ये दो क्यूब्स मैंने यहाँ पे ले लिए थे और ये मैं एक मास्क बना रही हूँ अपने हाथों के लिए और फेस के लिए भी एक ही मास्क बनाऊँगी। इसमें मैंने एलोवेरा जेल ऐड कर दिया है और मैंने हर चीज़ अंदाजे से ऐड कर दी है। और इसमें मैं अब जो है ना मुल्तानी मिट्टी और थोड़ा सा बेसन ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो सिर्फ मुल्तानी मिट्टी भी ऐड कर सकते हैं और चाहें तो सिर्फ बेसन भी ऐड कर सकते हैं। तो मुल्तानी मिट्टी और बेसन मैंने जो है ना तो थोड़ा थोड़ा सा ले लिया था, बस हाफ़ हाफ़ टेबल स्पून इस तरह से लेके और चुकंदर के इसमें रस में मैंने ऐड कर दिया है और इसमें मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर ऐड करूँगी ताकि ये अच्छा सा पेस्ट बन जाए। आप चाहें तो क्रीम यूज़ कर सकते हैं, बलाई जो होती है वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा गर्मियाँ हैं तो इस वजह से मैं इसमें जो है सिर्फ रोज़ वाटर ऐड करूँगी। इन सब चीज़ों को मिक्स करके ना हम फ्रिज में रख देंगे ताकि एक ठंडा ठंडा सा मास्क हमारा अच्छा सा रेडी हो जाए। जब तक हम खाना वगैरह खाएंगे, किचन वगैरह नीट करेंगे तो फिर उससे जो है ना जब तक कि ये रेडी हो जाएगा। तो बस इसमें जो ये देखें आप देख रहे हैं ना आइस ये क्यूब्स जो है वो मेल्ट हो रहे हैं, जब तक ये मेल्ट भी हो जाएंगे और हमारा एक अच्छा सा पेस्ट रेडी हो गया है। इसको अब मैं फ्रिज में रख देती हूँ और खाना खा लेती हूँ। तो खाना मैंने खा लिया था अल्हम्दुलिल्लाह, किचन वगैरह सब नीट कर लिया था। तो अब मैं जो है यहाँ पे गर्म पानी लिया है और ये टब जो है ना मेरा इसी इन्हीं चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये गर्म पानी ले लिया था मैंने, गर्म थोड़ा सा नॉर्मल पानी से थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी है ये मैंने ले लिया था। इसमें मैंने सोडा ऐड कर दिया है। सोडा ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर ऐड करूँगी और विनेगर ऐड करने के बाद आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं विनेगर की जगह। और ये देखिए मैं इसमें बॉडी वॉश जो है वो ऐड कर रही हूँ, आप कोई भी बॉडी वॉश इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैं मिक्स करूँगी और इस गर्म पानी में अपने हाथों को ना थोड़ा सा डुबो के रखूँगी ताकि हमारे जो हाथ में जो भी हमारी डर्ट वगैरह है और जो सब है निकल जाए। और इस तरह से देखिए मैं हाथों से मलती जा रही हूँ अपने सारी फिंगर्स वगैरह, एल्बो, हर चीज़ को ना इस गर्म पानी से तकरीबन 10-12 मिनट के लिए मैं अच्छी तरह से इसको रिंस करूँगी ताकि हमारी जितनी भी डर्ट वगैरह है वो सब निकल जाए। और साथ ही साथ जो है ना फेस का भी करना शुरू हो जाती हूँ कि अभी, और फेस पे मैंने क्लिनजिंग कर ली थी, क्लिनजिंग मिल्क से उससे मैं क्लिनजिंग कर ली थी। और ये देखें अब ये फे मेरे हाथ जो है ना डिप हो चुके हैं इसमें और मलती भी जा रही हूँ मैं साथ साथ में, देखें फिंगर्स भी अपनी मलती जा रही हूँ हाथों पे, इस तरह से हम मलते जाएंगे। तो विनेगर से जो है ना ये बहुत ज़्यादा हमारे हाथों में सोडे और विनेगर से बहुत जल्दी फ़र्क पड़ता है। आप इसको ज़रूर करके देखिएगा, वीक में टू डेज़ तो ज़रूर करें इसको ना। तो बस ये देखिए हो गया था। अब मैं ये पानी को फेंक दूँगी और अपने हाथ को वॉश कर लूँगी। ठीक है, वॉश करने के बाद फिर हम इस पर एक जो है वो रबिंग स्क्रब लगाएंगे, जो भी कि बहुत ज़बरदस्त स्क्रब है। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने, जब मैं जूस निकालती हूँ ना चुकंदर का, तो उसका जो ये बच जाता है ना पल्प, ये थोड़ा सा मोटा मोटा सा होता है, तो इसको भी मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ एक शॉपर में डाल के। तो देखिए ये फ्रीज़ किया हुआ मैंने निकाल लिया है और ये ये जो चंकी सा होता है ज़रा सा भुरभुरा टाइप का, तो ये स्क्रबिंग में बहुत अच्छा काम करता है। अब ये मैंने लिया है यहाँ पे चावल का आटा।
चावल का आटा मैं ख़ुद से चावल जो है ना वो थोड़े से दरदरे से अपने ग्राइंडर में डाल के ख़ुद ही पीस लेती हूँ। ग्राइंडर कर में डाल के ना इसको ग्राइंड कर लेती हूँ तो दरदरा सा ये मिक्सचर हमारा रेडी हो गया है चावल का। तो बस अब देखें इनको हम अच्छी तरह से मिक्स करके रख लेंगे और टब में मैं थोड़ा सा पानी ले लूँगी कि अगर थोड़ा सा ड्राई हो तो फिर मैं उसमें से पानी यूज़ कर सकूँ। तो बस ये देखिए चावल का आटा और ये हमारे पास जो चुकंदर का जो रब बच जाता है उसको भी मैं फेंकती नहीं हूँ। जूस जो है वो फ्रीज़ कर लेती हूँ, यानी कि जूस क्यूज़ बना के फ्रीज़ कर लेती हूँ और ये जो इसका सब कुछ जो कहना चाहिए एक तरह से गूदा जो बच जाता है ना तो ये थोड़ा सा भुरभुरा सा होता है, इसको भी मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ। और देखिए इस तरह से बस ये स्क्रब हमारा ज़बरदस्त सा घर में ही रेडी हो गया। और इससे मैं अच्छी तरह से जो है ना अपने हाथों को स्क्रब करूँगी और साथ साथ ही मैं फ़ेस को भी स्क्रब करती जा रही हूँ। और फेस पे भी जो है ना आप ज़रूर क्या करें कि तो यही सब चीज़ें जो है ना फेस पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये स्क्रब जो है मैं फेस पे भी करती जा रही हूँ और अपने हाथों पे भी करूँगी। आप दो बार करेंगे ना तो आपको दो बार करने से ही बहुत अच्छे से रिज़ल्ट आना शुरू हो जाएंगे। तो ये मैं चेंज करती रहती हूँ, कभी मैं कुकम्बर से कर लेती हूँ, कभी आजकल जो है वो बीट रूट मुझे ज़्यादा ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो मैं बीट रूट से कर रही हूँ। तो बस ये देखिए इस तरह से मैं स्क्रब इसका करती जा रही हूँ। थोड़ा सा मैसी हो जाता है स्क्रब करने से, लेकिन चलें कोई भी नहीं, सफाई भी तो हमें ही करनी है। तो बस स्क्रब करके मैंने हैंड को वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद मैंने हैंड्स जो है वो अच्छी तरह से ड्राई किए और ड्राई करने के बाद अब ये जो हमारा मास्क है ना, ठंडा ठंडा सा मास्क ज़बरदस्त सा जो रेडी हो गया है, इसको मैं हाथों पे भी अप्लाई कर लूँगी और इसको मैं फ़ेस पे भी अप्लाई करूँगी। और फेस पे अप्लाई करने के बाद इसको तकरीबन पंद्रह बीस मिनट तक हम इसको ड्राई होने देंगे, इसलिए कि इसमें मुल्तानी मिट्टी और बेसन है जिसकी वजह से ड्राई हो जाएगा। तो बस ये देखिए पूरा मास्क जो है ना मैं अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी और मैं हाथों से ही मास्क जो है वो अप्लाई कर लेती हूँ। बस ये देखिए मास्क जो है अब ड्राई हो चुका है। अब मैं हल्का हल्का पानी लगा के ना इसको रब करती जाऊँगी और निकालती जाऊँगी और फिर अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी। वॉश करने के बाद हम इसको ड्राई करेंगे और देखिए बस मास्क मैंने अच्छी तरह से ड्राई कर लिया था, हैंड भी मैंने अच्छी तरह से ड्राई कर लिए हैं। वॉश करने के बाद अच्छी तरह ड्राई करके और जो मैंने आपको डीआईवाई क्रीम बताई थी ना समर के लिए, वो मैं अब अपने फेस पे और अपने हैंड्स पे अप्लाई तो इसको अच्छी तरह से अप्लाई करेंगे और ये एक मॉइस्चराइज़र का भी काम करेगा। फेस पे भी मैं इसको अप्लाई करूँगी और हैंड्स पे भी। तो आप मेरी वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैंने उसमें आपको समर क्रीम बना, बनाना बताई है। और ये ठंडी ठंडी सी क्रीम फ्रिज में मैंने बताया था वहाँ पे कि फ्रिज में इसको रख देंगे। तो बस ये ठंडी ठंडी सी क्रीम हम अप्लाई करेंगे और बस सो जाएंगे। उसके बाद इंशाल्लाह सुबह उठेंगे तो हमारे हाथ और फेस जो है वो सब जो है हमारे बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट से हुए हुए होंगे। I hope आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।